आप सभी को मेरा प्रणाम। आज पावन धाम वृंदावन के बारे में जानेंगे। वृंदावन मथुरा श्री कृष्ण परमात्मा की आध्यात्मिक अलौकिक पावन लीला भूमि है। वृंदावन मथुरा से 14 किलोमीटर दूर पर स्थित है। वृंदावन धार्मिक, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, पौराणिक से जुड़े हुए हैं। हरिवंश पुराण, श्रीमद् भगवद गीता, विष्णु पुराण आदि में वृंदावन का उल्लेख है। मथुरा वृंदावन की मिट्टी का हर कण कण राधा कृष्ण की लीला और कहानी से जुड़े हुए हैं। भगवान श्री कृष्ण परमात्मा के दिव्य पाद स्पर्श से आध्यात्मिक सुगंध की सुवासना संपूर्ण भारत में फैले हुए हैं। कन्हैया राधा कृष्ण के मथुरा वृंदावन में अवतार लेने से अनेक देवी देवता भी अनेक रूप धारण करके अलौकिक विद्या की आनंद की अनुभूति समस्त मानव कुल को उपहार में दिए। पुरुषोत्तम श्री कृष्ण परमात्मा निगूढ़ और कठिन तत्वशास्त्र को ब्रजभूमि में सभी को नृत्य शास्त्र, कला, संगीत, तालमेला, भक्ति शास्त्र के द्वारा सभी को सरल रूप से समझाए। योगीश्वर श्री कृष्ण परमात्मा वृंदावन में रहकर अमृत स्वरूपी गौमाता का पालन पोषण करते हुए यमुना नदी के तट पर सकल वेदोपनिषद को बांसुरी के द्वारा ध्वनि में बजाकर समस्त प्रकृति में सकारात्मक ऊर्जा शक्ति, आध्यात्मिक दिव्य शक्ति को संपूर्ण भारत में समाहित किए। विश्वरूपी श्री कृष्ण परमात्मा अनेक देवताओं की शक्ति को धारण करके इस धरा पर मानव रूप में अवतरित होकर आत्मविद्या, मधुविद्या, अमर विद्या, देव विद्या की सुगंध की अनुभूति सभी को कराए थे। नकारात्मक शक्ति, तामसी शक्ति, आसुरी शक्ति का विनाश करने के लिए दैवी शक्ति, सात्विक शक्ति, आध्यात्मिक शक्ति की रक्षा करने के लिए, धर्म की स्थापना करने के लिए, साधु सज्जनों की रक्षा के लिए शंख, चक्र, पद्म, गदाधारी अनेक युगों में अनेक रूप में अवतरित हुए हैं। वृंदावन में यमुना नदी तट पर भगवान श्री कृष्ण की लीला, गोपियों की रक्षा, गौपालन, धर्मोपदेश का स्थान है। वृंदावन में अनेक पुराने गली, धर्मशाला, यमुना नदी के तट पर अनेक घाट, पुराने मंदिर, गौशाला, गुरुकुल, आश्रम, श्री कृष्ण राधा रानी के मंदिर भी विद्यमान है।
वृंदावन के आसपास का क्षेत्र भी श्री कृष्ण के लीलाओं से जुड़े हुए हैं। वृंदावन में पर्यावरण बिहारी जी का मंदिर, श्री राधा रमण मंदिर, बांके बिहारी जी मंदिर, श्री राधा दामोदर राधा श्याम मंदिर, गोपीनाथ गोकुलेश मंदिर, श्री कृष्ण बलराम मंदिर, प्रेम मंदिर, श्री राधा कृष्ण मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, रंग मंदिर, अक्षय पात्र, वैष्णो देवी मंदिर, ऐसा आदि मंदिर स्थित है। वृंदावन के निधिवन में श्री राधा कृष्ण आज भी रात को रासलीला करते हैं। श्री कृष्ण परमात्मा तत्वज्ञानी, संगीत, साहित्य, संस्कृत भाषा, संस्कृति, नृत्यकला, नाट्यकला, बांसुरी, मनशास्त्र के ज्ञानी, राजनीतिज्ञ, धर्मपालक, धर्म संस्थापक थे। बरसाना राधा रानी की जन्मभूमि है। बरसाना में होली का त्योहार बहुत प्रसिद्ध है। गोकुल श्री कृष्ण की समस्त बाल लीलाओं से जुड़ा हुआ है। नंदगांव में श्री कृष्ण परमात्मा ने मायावी पूतना, शक्तिशाली बकासुर और दशासुर का श्री कृष्ण ने अपनी दिव्य शक्ति से वध किया था। इंद्र का घमंड और अहंकार का नाश करने के लिए, गोपियों और गोरक्षा के लिए छोटी उंगली से गोवर्धन पर्वत को उठाकर इंद्र का घमंड दूर करके सभी की रक्षा की। गोवर्धन गिरी की परिक्रमा करने से पुण्य की प्राप्ति होकर मनोकामना पूर्ण होती है। राधा कुंड प्राचीन कुंड है। इसमें राधा रानी स्नान करती थी। इस कुंड में स्नान करने से मनोवांछित फल मिलता है। वृंदावन में लगभग साढ़े पाँच हजार मंदिर है। वृंदावन में अनेक आश्रम कुटिया है। वृंदावन पावन क्षेत्र के दर्शन करने के लिए देश विदेश से अनेक भक्त लोग आते हैं। वृंदावन की ब्रजभूमि में राधा कृष्ण की अनेक लीला, कहानी, गीतासार, भक्तिसार पाने के लिए, आध्यात्मिक अलौकिक आनंद में डूबने के लिए, सुख भोग वैभव त्याग कर विदेश से आकर यहाँ दीक्षा शिक्षा पाकर रहकर अपने देश में जाकर भारत के आध्यात्मिक अलौकिक ज्ञान के आनंद को बांटते हैं। यह देवभूमि भारत की मिट्टी की सुगंध है। इस पावन धरती पर भगवान के अवतार की शक्ति हजारों साल से समस्त मानव कुल को चित्ताकर्षित करके सकारात्मक ऊर्जा शक्ति, आध्यात्मिक उन्नति, चित्त प्रसन्नता, पुण्य प्राप्ति होकर हर व्यक्ति को एक नया अनुभव प्राप्त होता है। ये अलौकिक शक्ति की लीला से हमारे भीतर की सुप्त शक्ति जागृत होने से आंतरिक शांति मिलती है। शाश्वत सत्य के ध्येय तक पहुंचने के लिए विघ्न हमारा जीव भाव का अहंकार ममकार इसको हटाकर जाने के लिए प्रबल संकल्प शक्ति, ईश्वरी भक्ति, गुरु की शक्ति, देवांश संभूत स्थान की महिमा बहुत महत्वपूर्ण होती है। इस देवभूमि को शत शत नमन। आज का विषय संपन्न हुआ।